वेल, तो दोस्तों क्या आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुके हो अपने करंटली टेलीकॉम ऑपरेटर की सिम को यूज़ करके, चाहे वो भी कोई भी कंपनी का हो, जियो हो, airtel हो, bsnl हो, वोडा है, कोई भी कंपनी का सिम है। Because दोस्तों आप जहाँ पे रह रहे हो वहाँ पे आपको कोई अच्छी कनेक्टिविटी नहीं देखने को मिलती है एंड साथ ही दोस्तों आपको कोई अच्छी स्पीड भी नहीं देखने को मिलती है, जिस कारण से वहाँ पे आप अच्छी कॉल नहीं कर पाते हो एंड साथ ही दोस्तों आप इंटरनेट को भी अच्छी स्पीड में यूज़ नहीं कर पाते हो। सो, आप लोग ये सब देखते हुए अब डिसीजन ले ही लिया है कि अब आपको सिम को पोर्ट कराना है। तो बेसिकली आप बिल्कुल ही सही जगह पे आप, because दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने सिम को, जो भी अभी आप करंटली सिम यूज़ कर रहे हो, चाहे वो airtel हो, जियो हो, bsnl हो, कोई भी सिम हो, तो उसे आप दूसरे सिम में किस तरह से पोर्ट करा सकते हो। तो बेसिकली यहाँ पे मैं आपको दो मेथड बताने वाला। फर्स्ट, अगर आप चाहते हो कि जहाँ पे अगर आपके नज़दीकी कोई शॉप वगैरह है, कोई भी जहाँ पे आपका सिम पोर्ट किया जा सकता है, वहाँ पे जाके अगर कराना चाहते हो तो वो किस तरह से करा सकते हो। एंड साथ ही अगर आप चाहते हो कि आपके घर पे बंदे आए एंड आपका सिम को पोर्ट कर दे, तो वो आप किस तरह से करा सकते हो। तो मतलब दोनों ही मेथड आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप करा सकते हो। बस मैं आपसे रिक्वेस्ट एक ही बात करूँगा, वीडियो को आप मस्ट मस्ट एंड तक देखना, because अगर वीडियो को मिस कर देते हो तो then शायद से आप अपने सिम को अच्छी तरह से पोर्ट नहीं कर पा पाओगे। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो चले करते हैं वीडियो को फटाफट start without wasting a second. दोस्तों सिम पोर्ट कराने से पहले यहाँ पे ऐसे कुछ बातें हैं जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जानने। अगर आप नहीं जानते हो तो शायद से बाद में आपको बहुत ही ज़्यादा पछताने पड़ सकती है एंड आपको पछतावा भी हो सकता है। तो यहाँ पे कुछ बातें बता रहा हूँ, वो चीज़ आप पहले अच्छी तरह से सुन लो। तो सबसे पहले चीज़ ये दोस्तों कि अगर आप नहीं जानते हो जो भी सिम को आप पोर्ट करना चाहते हो तो वो किन के नाम पर है, किन के आईडी प्रूफ के साथ आपने ये सिम बाई किया है, तो क्या आप अपने सिम को पोर्ट करा सकते हो? जी हाँ, बिल्कुल ही करा सकते हो। Because दोस्तों आप जो भी सिम को पोर्ट करना चाहते हो उसका कौन अभी करंटली अभी किसके नाम पे है, कौन उनका ओनर है, तो उससे उसको कोई मतलब नहीं। बस आप जब भी पोर्ट करने जाओगे तो बस आप एक बंदे को, ऐसे बंदे को ले लेना चाहे अगर आपका ही एज 18 प्लस है तो आप इजीली से जाके वहाँ अच्छी तरह से अपना वेरिफिकेशन करके सिम को पोर्ट करा सकते हो एंड आपके नाम पे वो सिम एक्टिवेट हो जाएगी। एंड एक बात और जो कि आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, अगर आप जो भी सिम को पोर्ट करना चाहते हो, अगर करंटली उस सिम में भी रिचार्ज है तो आप ये बात जान लो कि जब आप अपने सिम को पोर्ट करा लोगे then आपका जो भी रिचार्ज था पिछला, जो भी आपके पिछले सिम में जिस सिम को आपने पोर्ट कराया है, जो भी रिचार्ज था वो आपका बर्बाद हो जाएगा, वो ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो ये बात भी आप अच्छी तरह से माइंड मेकअप कर लो। एंड एक बात और जान लो जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो अगर दोस्तों अगर आप अपने सिम को किसी बंदे को बुला के, चाहे अगर आप ऑनलाइन अपने सिम को पोर्ट करना चाहते हो, जब भी आपके घर पे कोई बंदा आएगा जो आपके सिम को पोर्ट करेगा तो मेक श्योर करके आप उसका नंबर ले लेना, because जब भी आपका सिम एक्टिवेट हो जाएगा then आपको वहाँ पे वेरिफिकेशन करनी पड़ेगी। तो वेरिफिकेशन करने के बाद यहाँ पे एफ एन सी या एफ आर एन सी इसी तरह का कुछ नंबर होता है जो कि आपको वहाँ पे डालना पड़ेगा। वो नंबर सिर्फ जो भी बंदा आपका आया था पोर्ट करने सिम, सिर्फ उसी के पास होता है एंड वही डाल सकता है, तभी जाके आपका सिम वेरीफाई होगा। एंड साथ ही कुछ और छोटी मोटी बात है दोस्तों, ये बात मैं आपको बता दूँ, जब भी आप सिम को पुट कराओगे तो आपका सिम में जो भी कॉन्टैक्ट वगैरह सेव है सो वो सारा चीज़ उड़ जाएगा, तो उसे भी आप अच्छी तरह से कहीं कॉपी करके कहीं लिख के आप रख लेना। तो दोस्तों यही कुछ बातें थी जो कि दोस्तों सिम पोर्ट करने से पहले आपको जानना बहुत ही ज़रूरी थी। तो I hope कि आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे ये सब बातें। तो अब चलिए देखते हैं किस तरह से हम अपने सिम को पोर्ट कर सकते हैं, चाहे आप ऑनलाइन कराना चाहते हो या फिर आप नियर बाय शॉप को विजिट करके करना चाहते हो।
One hour later.
दोस्तों तो मैं सिंपली से आज को अपने फ़ोन की होम स्क्रीन, चलिए नेक्स्ट देखते हैं किस तरह से हम ऑनलाइन कोई भी सिम को पोर्ट करा सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली से अपने गूगल को या फिर क्रोम ब्राउज़र को आप ओपन कर लो। ओपन करने के बाद सिंपली से आप सर्च बार पे क्लिक करो एंड सपोज करो कि दोस्तों अभी आप जियो का सिम यूज़ करो एंड आप उसे एयरटेल में पोर्ट करना चाहते हो, तो वो किस तरह से कर सकते हो। तो सिंपली से आपको यहाँ पे एयरटेल पोर्ट लिख के सिंपली से सर्च कर देना होगा। सर्च करने के बाद सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना होगा। नीचे जाने के बाद यहाँ पे दिख रहा है Airtel M N P plan mobile number portability N M P status. Simply से आप इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने निकल के आएगा। सिंपली से यहाँ पे आपको लेफ्ट के टॉप पे थ्री लाइन बटन दिख रहे हैं, सिंपली से आप इस पर क्लिक कर लो। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन दिख रहा है प्रीपेड, तो इस पर आप क्लिक कर लो। इस पर क्लिक करना यहाँ पे देख लो सबसे लास्ट ऑप्शन दिख रहा है पोर्ट टू एयरटेल प्रीपेड, तो सिंपली से आप इस पर क्लिक कर लो। इस पर क्लिक करने के बाद वो सिंपली से करना क्या, नीचे स्क्रॉल करना है एंड स्क्रॉल करेंगे सबसे पहले आपका जो भी नाम है यहाँ पे आप सिंपली से इंटर कर दो। इंटर करने के बाद दोस्तों सिंपली से आप अपना जिस भी मोबाइल नंबर को पोर्ट करना चाहते हो सिंपली से उस नंबर को आप यहाँ पे एंटर कर दो। नंबर एंटर करने के बाद सिंपली से आपको यहाँ पे नीचे पूछा जाएगा do you want to port this SIM, तो यहाँ पे यस है तो उसे आप रहने देना। उसके बाद सिंपली से स्क्रॉल नीचे करना एंड आपका जो भी जहाँ भी आपका लोकेशन है, जहाँ भी आप अपने सिम को पोर्ट करना चाहते हो सिंपली से आप अपने सिटी को सेलेक्ट कर लेना। अगर चाहते हो तो आप अपने लोकेशन का भी यूज़ करके ऑटोमेटिकली से अपना लोकेशन को फैच कर सकते हो। उसके बाद सिंपली से अपना जो भी आपका एड्रेस है वहाँ पे वो भर देना। जो भी आपका पिन कोड है सिंपली से आप भर के सिंपली से नीचे में आपको यहाँ पे आपको सिंपली से नीचे देखने को मिल जाएगा सबमिट, तो सिंपली से आप इस पर क्लिक कर देना। डन करते हैं सिंपली से दोस्तों यहाँ पे आपका सक्सेसफुल हो चुका है एंड दो तीन दिन के अंदर यहाँ पे दोस्तों एयरटेल की तरफ से एक बंदा आएगा एंड सिंपली से आपका सिम को पोर्ट कर देगा। एंड आपको पता ही होगा डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या लगती है, एक आधार कार्ड एंड एक फ़ोटो शायद लगती है, तो ये दो डॉक्यूमेंटेशन रखना। तो दो तीन दिन के बाद यहाँ पे आपके पास एक बंदा आएगा एंड साथ शायद ही दोस्तों यहाँ पे आपका दो ही तीन दिन के अंदर जस्ट अथी उसे पोर्ट करने के बाद दो ही तीन दिन के अंदर आपका सिम भी यहाँ पे चालू हो जाएगी। यह हो गया दोस्तों आप किस तरह से एयरटेल में पोर्ट कर सकते हो। हम चलिए नेक्स्ट दिखाता हूँ किस तरह से आप किसी और भी कंपनी में पोर्ट करा सकते हो, लाइक जियो चाहे चाहे वोडा में आप करना चाहते हो तो वी आई में आप किस तरह से करा सकते हो। उसके लिए आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना होगा। फिर से आपको गूगल खोल के अपना सर्च बार को ओपन करना होगा। सपोज कि आपको वी आई में पोर्ट करना है, सिंपली से यहाँ पे वी आई लिख के वी आई पोर्ट लिख के सिंपली से आप सर्च कर देना एंड सिंपली से आपको फिर से स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे देख रहा है पोर्ट नंबर टू we आई, तो सिंपली से आप इस पर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद सेम आपको सेम प्रोसेस फुल करना है। तो यहाँ पे आप इंटर पिन कोड अपना जो भी आप जिस भी नंबर को पोर्ट करना चाहते हो वो नंबर एंड यहाँ पे अपना जो भी पिन कोड एड्रेस वगैरह यहाँ पे सेलेक्ट आप करके सिंपली से यहाँ पे आप उसे ओके कर देना। एंड यहाँ पे भी आपका सेम उसी तरह से यहाँ पे आपका जो भी फिलअप फॉर्म आपने भरा है वो सक्सेसफुली हो जाएगा एंड दो तीन दिन के अंदर यहाँ पे आपके घर तक पहुँच जाएंगे बंदे। तो सेम इसी तरह से आप किसी भी कंपनी का कर सकते हो। लाइक अगर मैंने यहाँ पे वोडा का किया, अगर आप चाहते हो यहाँ पे एक बात मैं उससे पहले बता दूँ, bsnl का यहाँ पे आप ऑनलाइन नहीं करा सकते हो। अगर bsnl को आप कराना चाहते हो तो आपको उसके लिए यहाँ पे अगर नियर बाई कोई भी अगर शॉप है जहाँ की दोस्तों आपको सिम पोर्ट करता है तो वहाँ पर जाके आप करा सकते हो। ऑनलाइन अगर चाहो तो यहाँ पर आप bsnl का नहीं करा सकते हो। तो मैंने ये बता दिया। इसी तरह से दोस्तों आप कोई भी सिम चाहे लाइक आप अगर जियो से airtel करना चाहते हो, चाहे airtel से जियो, तो सेम आप यहाँ पे airtel एम एन पी, यहाँ पे जियो पोर्ट, सिंपली जो भी सिम में करना चाहते हो वो लिख के आप सर्च कर सकते हो एंड सेम स्टेप को अपना फिलअप करके सेम स्टेप को फॉलो करके यहाँ पे आप अपने सिम पोर्ट के लिए यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। ये तो हो गया दोस्तों आप किस तरह से ऑनलाइन कोई भी सिम को पोर्ट करा सकते हो। एंड अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं किस तरह से आप ऑफलाइन अगर आपके बगल में कोई शॉप वगैरह है तो वहाँ जाके आप किस तरह से अपने सिम को पोर्ट कर सकते हो। उसके लिए आपको सिंपली से करना है कि आपने मैसेज को ओपन करना है एंड मैसेज को ओपन करने का सबसे पहले आपको एक मैसेज लिखना है। मैसेज किनको भेजना है तो सिंपली से आपको एक नंबर इंटर करना है वन नाइन डबल जीरो, इस नंबर पे आपको एक मैसेज भेजना है। मैसेज क्या रहेगा तो सिंपली से आप यहाँ पे लिखोगे पोर्ट एंड स्पेस देके जिस भी नंबर को आप पोर्ट करना चाहते हो सिंपली से उसका यहाँ पे वो नंबर आप यहाँ पे एंटर कर दो। उसके जस्ट बाद ही थोड़ी देर में आपको एक मैसेज आएगी दोस्तों। मैसेज कुछ इस तरह का रहेगा, the U P C for your mobile number, mobile number ये है एंड यही है जे बी, जो भी आपको दिख रहा है यही मेरा यू पी एस सी नंबर है। तो ये करना क्या, ये इस यू पी सी नंबर को हमें करना है क्या, सिंपली से इस यू पी सी नंबर को आपको निकाल लेना है एंड नज़दीकी जो भी शॉप है जहाँ के आपका सिम पोर्ट कर सकता है वहाँ जाना है एंड ये यू पी सी नंबर आपको देना है तो आपका सिम वहाँ पे वो पोर्ट कर देगा। हाँ, एंड एक बात बता दूँ, ये जो यू पी सी नंबर है इसका वैलिडिटी फिफ्टीन सॉरी थर्टीन डे है। तो थर्टीन डे के अंदर जब भी आप यू पी सी निकालो तो थर्टीन डे के अंदर आप आसानी से जाके अपने सिम को कोई भी नज़दीकी स्टोर में जाके आप पोर्ट करा सकते हो। तो ये बात आप अच्छी तरह से ध्यान रखना।
सो आई होप कि दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आप आपको सिम पोर्ट कराने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, चाहे आप ऑनलाइन सिम पोर्ट करना चाहते हो या फिर कोई नियर बाय शॉप जाके अपने सिम को पोर्ट करना चाहते हो। एंड साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियो भी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। एंड दोस्तों इसी तरह के और भी आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हो एंड डेफिनेटली मैं आपका उसका सॉल्यूशन दूंगा। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इसी तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।